जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद् भागवत महापुराण की। Mandir Shri Bansi Wale Mahatma यूट्यूब चैनल की ओर से आज हम आपको सुनाने जा रहे हैं श्रीमद् भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के उनतीसवें अध्याय की परम पावन कथा। इस अध्याय का नाम है रासलीला का आरंभ। बोल श्री राधा कृष्ण भगवान की जय। आज की इस कथा को सुनाने से पहले हम आपको ये बता दें कि श्रीमद् भागवत महापुराण में किसी भी स्कंध में, किसी भी अध्याय में राधा रानी का नाम नहीं है। राधा रानी का नाम किस लिए नहीं है, उसके लिए एक वीडियो हमने अपने चैनल पर डाली हुई है। लेकिन यहाँ पर हम बता दें कि यद्यपि श्रीमद् भागवत महापुराण में राधा रानी का नाम नहीं है, लेकिन यहाँ पर हम आपको जो कथा सुनाएंगे वो श्रीमद् भागवत महापुराण और साथ में श्री विष्णु पुराण और साथ में श्री गर्ग संहिता सबसे मिलाकर यहाँ पर हम आपको कथा सुनाएंगे। इसलिए इस कथा में राधा रानी की लीला का वर्णन भी अवश्य आएगा। और वैसे भी जहाँ भी आप श्रीमद् भागवत महापुराण की कथा सुनेंगे राधा रानी का नाम आता ही है। तो यहाँ पर आप ये बात अवश्य ध्यान में रखें कि यद्यपि श्रीमद् भागवत महापुराण में राधा रानी का नाम कहीं भी नहीं लिखा हुआ है, लेकिन जो भी हम यहाँ पर आपको कथा सुनाएंगे वो कई धर्म ग्रंथों को मिलाकर यहाँ पर सुनाई जा रही है, ताकि कथा को पूरी तरह से सुनाया जा सके। तो आज की कथा का यहाँ पर हम आरंभ करते हैं। श्री शुकदेव जी महाराज आगे की कथा का वर्णन करते हुए कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, चीर हरण के समय भगवान श्री कृष्ण जी ने सब गोपियों से ये कहा था कि हम शरद पूर्णिमा को तुम्हारे मन की इच्छा पूर्ण करेंगे। उस दिन से सब गोपियां आपस में ये कहती थी कि कब आश्विन का महीना आए और कब हम अपने प्राण वल्लभ के साथ रास विलास करके अपने मन की अभिलाषा पूरी करें। इस प्रकार की इच्छा करते हुए जब शरद ऋतु का समय आया, तब श्री कृष्ण भगवान जी ने अपने हृदय में विचार किया कि अब मुझे गोपियों को दिए हुए वचन को पूरा करना चाहिए। ऐसा सोचकर वे शरद पूर्णिमा को तीन घड़ी रात्रि व्यतीत होने पर किरीट मुकुट और रत्न जड़ित आभूषण पहने, पीताम्बर काछे मनमोहन स्वरूप धारण किए घर से निकलकर श्री धाम वृंदावन में जा पहुंचे हैं। वहां प्रभु ने ये देखा है कि चंद्रमा अपनी सोलह कलाओं से प्रकाश फैलाए हुए हैं और यमुना जी का जल भी मोती के समान उज्जवल हो गया है। चारों ओर सुंदर सुगंधित पुष्प खिल रहे हैं और तीनों प्रकार की शीतल, मंद और सुगंधित पवन बह रही है। यहाँ पर आप जो कथा सुन रहे हैं, आप ध्यान दीजिए कि शरद पूर्णिमा वही है कि जिस दिन रात्रि में भगवान की प्रसन्नता के लिए घर की छत पर खीर बनाकर रखी जाती है। ये उसी दिन की कथा की यहाँ पर बात हो रही है। तो आगे की कथा का वर्णन करते हुए श्री सुखदेव जी महाराज आज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, उस समय वह वृंदावन श्री कृष्ण चंद्र जी को बहुत सुहावना लग रहा था। उसी समय श्री मुरली मनोहर ने चरण पहाड़ी पर चढ़कर अपनी मुरली में एक अत्यंत मनोहर राग गाया है और उसी राग के साथ साथ राधा रानी आदि ब्रजबालाओं के नाम ले लेकर उन्हें अपने पास आने को टेर लगाई है। उस समय श्री मुरली मनोहर ने अपनी मुरली में मोहित करने वाला ऐसा सुंदर राग गाया है कि उसे सुनते ही राधा रानी आदि समस्त ब्रज गोपियां मोहित होकर श्री कृष्ण चंद्र जी से मिलने के लिए श्री धाम वृंदावन की ओर दौड़ी चली गई हैं। हे राजा परीक्षित, उस समय जो गोपी दूध काढ़ रही थी उसके हाथों से दूध का पात्र छूट गया। जो भोजन कर रही थी उसने जल तक नहीं पिया है। जो रसोई बना रही थी वे उसे ज्यों की त्यों चूल्हे पर रखी छोड़ आई हैं। जो काजल लगा रही थी वे एक आंख में ही काजल लगाकर दौड़ पड़ी है। उस आतुरता के कारण किसी एक ने दूसरी से यह भी नहीं पूछा है कि तू किधर जा रही है। जल्दी के कारण गोपियों ने हाथों के आभूषण आज चरणों में पहन लिए हैं, पैरों में पहन लिए हैं। लहंगे की जगह ओढ़नी पहन ली और लहंगे को आज सिर पर ओढ़ लिया है। आज ठाकुर जी की बांसुरी में वो प्रेम का रस भरा है कि सब गोपियां अपने तन मन की सब सुध भूल चुकी हैं। हाथों में चोली लिए हुए वे वन की ओर दौड़ने लगी हैं। जब घर वालों ने उन्हें रोकना चाहा तो उन्होंने किसी का भी कहना नहीं माना है। सच बात है कि जिसको ठाकुर जी की लगन लग जाएगी वो किसी का कहना मान ही नहीं सकता। उस समय एक गोपी अपने पति के चरण दबा रही थी। जब वह उठकर चलने लगी तो उसके पति ने उसे नहीं जाने दिया। उस समय वह श्री कृष्ण चंद्र जी के ध्यान में अपना ध्येय छोड़कर सब गोपियों से पहले श्री कृष्ण जी के पास जा पहुंची है। उसका ऐसा सच्चा प्रेम देखकर भगवान श्री कृष्ण ने उसे अपने रास विलास में सबसे प्रधान स्थान दिया है। धन्य है वह गोपी जिसने श्री कृष्ण मिलन की आस में आज अपने प्राण त्याग दिए हैं, लेकिन ठाकुर जी ने सबसे पहले उसे अपने रास मंडल में स्थान दिया है। राजा परीक्षित इतनी कथा सुनकर पूछने लगे हैं कि हे श्री सुखदेव जी महाराज, उस ब्रज गोपी ने श्री कृष्ण जी को भगवान समझकर प्रेम नहीं किया था। उसके मन में तो श्री कृष्ण जी के प्रति सांसारिक प्रेम था, इसी कारण उसने प्राण त्यागे थे। फिर उसे मुक्ति पद कैसे प्राप्त हुआ? यह बात सुनकर श्री सुखदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, संसार के उत्पन्न कर्ता श्री वैकुंठ नाथ हमेशा एक रस और विकार रहित रहते हैं। जैसे लोहा किसी भी तरह पारसमणि से स्पर्श हो जाए तो वह स्वर्ण बन जाता है और धोखे में भी अमृत पान करने से प्राणी अमर हो जाता है। वैसे ही भगवान के चरणार विंदों में किसी भी भाव से मन लगाने वाला प्राणी भी मुक्ति पद को प्राप्त कर लेता है। हे राजा परीक्षित, देखो शिशुपाल ने भगवान श्री कृष्ण चंद्र जी को सौ गालियां दी थी और पूतना, बकासुर आदि उनके प्राण लेने के निमित्त आए थे। उनको भी दयालु प्रभु ने अपना धाम देकर मुक्त कर दिया था। जगतपति भगवान की तरफ जो प्राणी किसी भी भाव से अपना ध्यान लगाए रहते हैं, उन पर प्रभु सदैव प्रसन्न रहते हैं, उन पर प्रभु की कृपा होती है। यह जीव किसी भी प्रकार से भगवान को याद करता है तो वे अवश्य ही उसे मुक्ति पद दे देते हैं। इतनी कथा सुनाकर श्री सुखदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, बांसुरी की मधुर आवाज सुनकर सभी ब्रजबालाएं अत्यंत उमंग में भरकर श्री कृष्ण चंद्र जी के पास आ पहुंची हैं। उस समय श्री कृष्ण चंद्र जी ऐसे सुंदर सुशोभित हो रहे थे जैसे तारागणों के बीच में चंद्रमा हो। जब गोपियां उनकी रूप माधुरी को नेत्रों के मार्ग से पीने लगी, तब श्री श्याम सुंदर ने उनकी कुशल क्षेम पूछकर कहा है कि हे गोपियों, तुम्हारे आने से मुझे प्रसन्नता हुई है, अत्यंत प्रसन्न हूँ। अब तुम जो कहो मैं वही कार्य करूं, परंतु पहले मुझे यह बता दो कि इस आधी रात के समय तुम सभी युवती स्त्रियां अपने कुल परिवार की लाज छोड़कर उल्टा सीधा श्रृंगार करके पागलों के समान यहाँ किस लिए आई हो? यदि तुम केवल स्नेह के कारण ही मेरे पास आई हो तो यह समय उसके लिए उपयुक्त नहीं है। हे गोपियों, स्त्री के लिए अपने पति की आज्ञा का पालन करना और लोक लाज की मर्यादा रखना तपस्या करने के समान कहा गया है कि अपना पति चाहे सुंदर हो, चाहे कुरूप हो, चाहे रोगी हो, कैसा भी क्यों ना हो, उसे ईश्वर के समान समझकर उसकी सेवा करनी चाहिए। जो स्त्रियां ऐसा करती हैं वे संसार में इच्छित आनंद भोग कर अंत में स्वर्ग को प्राप्त करती हैं। उन्हीं को कुलवंती और पतिव्रता कहा गया है। जो स्त्री अपने पति की निंदा करती है और उससे दुर्वचन कहकर पर पुरुष से प्रेम करती है, उनकी लोक निंदा तो होती ही है, साथ ही मृत्यु के पश्चात उन्हें नरक की घोर यातनाएं सहनी पड़ती हैं।
अब तुम सब गोपियां चांदनी रात में वन की छाया को देख चुकी हो, मेरे दर्शन कर चुकी हो, इसलिए अब तुम सब अपने अपने घर में जाकर प्रेम पूर्वक अपने पतियों की सेवा करो, उसी से तुम्हें सुख प्राप्त होगा। इतनी कथा सुनाकर श्री शुकदेव जी महाराज कहने लगे हैं कि हे राजा परीक्षित, इस ज्ञान के उपदेश को सुनकर सभी गोपियां ठंडी श्वासें लेकर अपने पांव के नख से पृथ्वी कुरेदने लगी हैं और ज्यों की त्यों चित्रवत खड़ी रह गई हैं। कुछ देर पूर्व तक उनके मुख पर जो प्रसन्नता विद्यमान थी वह एकदम लोप हो गई है। तब उनमें से जो ब्रजबालाएं चतुर थी वे इस प्रकार कहने लगी हैं कि हे श्याम सुंदर, तुम बड़े निर्मोही हो। पहले तो तुमने अपनी मुरली में हमारे नाम ले लेकर टेर लगाई है और अब तुम हमारे आने पर ऐसी बातें करते हो। हे प्राण प्यारे, इस समय तुम शास्त्रों की बातें कहकर हमें झमेले में क्यों डालना चाहते हो? हे मनमोहन, हे श्याम सुंदर, जिस प्रकार तुमने हमें इस रात्रि के समय यहाँ बुलाया है, उसी प्रकार अब हमारे मन की अभिलाषा भी पूर्ण करो। हम वेद शास्त्रों की मर्यादा तथा कुल परिवार की लज्जा को तुम्हारे चरणों में समर्पित कर चुकी हैं। अब हम ऐसा ज्ञान धर्म नहीं सीखना चाहती जो तुम्हें छुड़ाकर संसारी माया मोह में हम लिपट जाएं। हमारा मन तुम्हारे प्रेम के रंग में रंगा हुआ है, अतः अब वह गृहस्थी में नहीं लग सकता। अब आपके चरणारविंदों को त्याग कर हमें घर लौट जाना किसी भी हालत में स्वीकार नहीं है। हे प्रभु, हम तो मन वचन और कर्म से आपको ही अपना पति समझती हैं, सर्वस्व समझती हैं। आपकी मंद मधुर मुस्कान ने हमारे हृदय को मोहित कर लिया है। हे स्वामी, जिस प्राणी को आपके चरणों में प्रेम होता है उसे लोक लाज कुल हानि की कोई चिंता नहीं रहती। हे प्रभु, अब शरणागत की लाज तुम्हारे हाथ है। हमने अपने बड़ों से यह सुना था कि जो प्राणी तुमसे स्नेह करता है तुम भी उसे प्रेम पूर्वक अपना लेते हो, परंतु आज हमें वह बात मिथ्या प्रतीत हो रही है, वह बात हमें झूठी लगने लगी है। प्रीति करने वाले परस्पर एक दूसरे से मन का हाल जान लेते हैं, परंतु इस समय आप हमारी प्रीति का हाल कुछ भी नहीं जान रहे हैं। जो प्रेम करते हैं एक दूसरे के मन की बात वो जान लेते हैं, लेकिन आप तो अंतर्यामी होते हुए भी हमारे मन की बात को नहीं समझ पा रहे हैं। वेद शास्त्रों के कथन के अनुसार जब तक मनुष्य अपना मन संसारी मोहमाया से दूर नहीं करता तब तक वह आपको प्राप्त नहीं कर पाता। उसी के अनुसार हम सबसे प्रीति छोड़कर आपके पास आई हैं। यदि आप हमारे चाहने पर भी हमसे प्रीति नहीं रखते तो आप हमें हमारा मन लौटा दीजिए जिसे आपने चुरा लिया है। हे प्रभु, हमारे मन को तो आपने चुरा लिया है, हमारे मन को वापस कर दीजिए, नहीं तो फिर आपको हमें अपनी दासी बनाना ही पड़ेगा। यदि आप हमें ठुकरा भी देंगे तो हमारे हृदय के भीतर जो आप बस रहे हैं वहां से हे प्रभु आप बाहर निकलकर कैसे जा सकेंगे। हमारे मन मंदिर में जो आपकी मनोहर मूर्ति समाई हुई है उसे आप हमारे मन से नहीं हटा सकते। इसलिए हे प्रभु हमें तो आप स्वीकार कर ही लीजिए, हमें आपको आज स्वीकार करना ही पड़ेगा। आपके जिन चरण कमलों की धूलि को प्राप्त करने के लिए ब्रह्मा, शिव आदि देवता लालायित रहते हैं, उन्हें हम किस प्रकार त्याग दें। हम सब आपके इस मनमोहन स्वरूप की चेरी हैं तथा अपना तन मन और धन सर्वस्व इसी पर न्योछावर करती हैं। भला तीनों लोकों में ऐसा कौन है जो आपकी इस मधुर छवि को देखकर तथा आपकी बांसुरी को सुनकर मुग्ध ना हो जाए। हे ब्रजेंद्र, आपका नाम दीनानाथ है, तो हमसे अधिक दीन इस संसार में इस समय कोई नहीं है। अतः हे प्रभु, आप हमारी मन की अभिलाषा पूर्ण कीजिए। हे राजा परीक्षित, जब श्री श्याम सुंदर जी ने सब गोपियों की ऐसी प्रीति देखी है, तब वे उनसे कहने लगे हैं कि हे गोपियों, यदि तुम्हारी ऐसी ही इच्छा है तो आओ मेरे साथ रास करो। ये वचन आज सुनते ही सब गोपियों के मन प्रातःकाल के कमल के समान खिल गए हैं। सबके मन की अभिलाषा आज पूर्ण होने जा रही है। तब श्री श्याम सुंदर भगवान जी ने योग माया को बुलाकर रास के लिए उस फूलों से लदे वन में एक सुंदर स्थान सजाने की आज्ञा दी है। यह सुनकर योग माया ने उसी समय प्रभु की आज्ञा का पालन किया है। एक रतन जड़ित रास मंडल बनाकर तैयार कर दिया है और उस चबूतरे के चारों ओर केले के खंभे गाड़कर उन पर मोतियों और फूलों की झालरें लटका दी हैं। चारों ओर मनोरम दृश्य उपस्थित हुआ है। जब रास मंडल तैयार हो गया तब श्री कृष्ण चंद्र जी, राधा रानी आदि सब ब्रज बालाओं के साथ वहां जा पहुंचे हैं। चांदनी रात के कारण उस चबूतरे की शोभा हजारों गुना अधिक हो गई थी। श्री श्याम सुंदर जी की इच्छा से उस चबूतरे के पास ही वस्त्र और आभूषणों तथा मुरली, ढोल आदि बाजों का सामान इकट्ठा हो गया, जिन्हें सभी गोपियों ने इच्छा के अनुसार धारण किया है। फिर वे सब गोपियां सोलह श्रृंगार करके श्री कृष्ण जी के निकट आकर नृत्य गायन करने लगी हैं। उस समय श्री श्याम सुंदर स्वयं तो राधा रानी के साथ रहे और अन्य सब गोपियों के बीच अपना एक एक रूप प्रकट किया है। इस समय श्री श्याम सुंदर जी की शोभा ऐसी लग रही है मानो स्वर्ण की माला के दानों में नीलमणि लगी हुई हो।
जिस समय श्री कृष्ण भगवान जी ने ब्रजबालाओं के गले में हाथ डालकर मधुर स्वरों से बंशी में अनेक राग रागनियां भरी, उस समय उन सब के हृदय में धधकती हुई विरह की ज्वाला शांत हुई है। उस समय गोपियां उनकी अनुपम छवि पर मोहित होकर अपना मनुष्य जन्म भूल गई हैं। आज ठाकुर जी से मिलन होने पर, उनके इतने परम सुंदर परम मनोहर दर्शन होने पर सब गोपियां अपना सब कुछ भूल गई हैं। जब जीवात्मा परमात्मा के साथ एक होता है तो वहां पर संसार की कोई याद नहीं रह जाती। आज सब गोपियों के मन में एक ही भाव है कि हम हैं और ठाकुर जी हैं, और उसके बाद भाव बदला है कि केवल ठाकुर जी ही ठाकुर जी हैं। आज उनकी सेवा करके, आज अपने मन की अभिलाषा को पूर्ण करके अपने मनुष्य जीवन को सफल बनाना है। आज सब गोपियां अति प्रसन्न हैं। ठाकुर जी के साथ रास विलास करके सबके मन में अत्यंत प्रसन्नता का अनुभव हो रहा है। श्री श्याम सुंदर भगवान कभी तो अपनी भौहें टेढ़ी करके उन्हें संकेत करते हैं और कभी उनके मनोहर गीतों को सुनकर स्वयं आनंदित होते हैं। कभी कोई गोपी उनकी मुरली को छीनकर स्वयं बजाने लगती है तो कभी कोई उनके स्वर में स्वर मिलाकर गा उठती है। हे राजा परीक्षित, उस समय के आनंद को देख देख कर देवता ब्रजबालाओं के भाग्य की सराहना करते हुए इस प्रकार कहते हैं कि देखो सच्चिदानंद प्रभु इन ब्रज गोपियों के साथ कैसा रासविलास कर रहे हैं। इससे बढ़कर इनका धन्य भाग्य और क्या होगा। पूरी त्रिलोकी में इनसे बढ़कर और कोई भाग्यवान आज नहीं हो सकता। श्री रसिक बिहारी जी की ऐसी कृपा देखकर सब गोपियों के मन में थोड़ा सा अभिमान आ गया है कि हमारे समान सुंदर कोई दूसरी स्त्री नहीं है। हमने साक्षात श्री त्रिलोकीनाथ जी को अपनी भुजाओं में भरकर नचाया है, अब ये हमारी आज्ञा के बिना कहीं भी नहीं जा सकते। ये सोचकर एक गोपी ने श्री श्याम सुंदर जी की ओर कटाक्ष करते हुए कहा है कि हे प्यारे, अब नाचते नाचते मेरे पांव तो दुखने लगे हैं। उस गोपी के इतना कहते ही अन्य गोपियां भी कोई तो प्रभु का हाथ पकड़कर और कोई उनके कंधे का सहारा लेकर खड़ी हो गई है। आज सब गोपियों के मन में अपने रूप का अभिमान आया है। वो सोचने लगी हैं कि ठाकुर जी हमारी सुंदरता पर मोहित हुए हैं, लेकिन वास्तव में सच बात तो ये है कि भगवान तो केवल मन के प्रेम को देखते हैं, भगवान किसी का अभिमान सह भी नहीं सकते।
हे राजा परीक्षित, उस समय गर्वहारी श्री श्याम सुंदर भगवान जी ने ये विचार किया है कि इन गोपियों के मन में ये अभिमान पैदा हुआ है कि मैं इनकी सुंदरता पर, मैं इनकी खूबसूरती पर मुग्ध होकर इनके वश में हो गया हूँ। अतः इनका गर्व नष्ट करने के लिए मुझे यहाँ से अंतर्ध्यान हो जाना चाहिए। इस प्रकार इनका गर्व, इनका अभिमान नष्ट हो जाएगा, तब मैं फिर से इनके पास आकर इनको मिलूंगा। ऐसा निश्चय करके आज श्री कृष्ण चंद्र जी सब गोपियों को वहीं छोड़कर श्री राधा रानी जी को साथ लेकर वहां से लुप्त हो गए हैं। तो यहीं पर श्रीमद्भागवत महापुराण के दसवें स्कंध के उनतीसवें अध्याय की कथा का विश्राम होता है। रासलीला का ये अध्याय है। इस कथा को सुनकर भगवान से अत्यंत प्रेम हो जाता है और इस कथा को सुनकर मन की वासना का, काम वासना का नाश हो जाता है। श्रद्धा भक्ति से जो इस कथा को सुनेगा उसके मन की काम वासना का नाश हो जाएगा। ये श्रीमद्भागवत महापुराण की फलश्रुति में बताया गया है। तो आज की इस कथा को सुनने के लिए आप सबका हार्दिक धन्यवाद। भगवान श्री राधा कृष्ण जी की श्रीमद्भागवत महापुराण की अनंत कृपा सदा आप सब पर, आपके परिवार पर बनी रहे। इसी मंगल कामना के साथ जय श्री राधा रानी सरकार की, जय श्री कृष्ण भगवान की, जय श्रीमद्भागवत महापुराण की, जय श्री शुकदेव जी महाराज की। जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे, जय जय श्री राधे श्याम।